आईएनडीआईए गठबंधन की लगातार बात हो रही थी। दावे ये थे कि 2024 में मोदी सरकार को उखाड़ फेंकेंगे, लेकिन पहले ही लिटमस टेस्ट में वो बवाल हुआ कि पूरा भारत देख रहा है। कभी कांग्रेस पार्टी का कोई नेता Rahul Gandhi को बुद्धिहीन बताता है तो कभी अखिलेश यादव कांग्रेस के यूपी अध्यक्ष को चिरकुट बताते हैं, तो कमलनाथ अखिलेश वखिलेश कहते हैं। हमारे साथ siddharth nath singh जी हैं। सर, यूपी का आप बड़ा चेहरा है, देश के बड़े चेहरे हैं, लेकिन राजनीति में शिष्टाचार भी होता है सर, गठबंधन अलग विषय है। जिस तरीके की बयानबाजी कांग्रेस और सपा के बीच में है, सामान्य शिष्टाचार के तौर पर आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जो 2017 में कांग्रेस और अखिलेश सपा का जो गठबंधन हुआ था और दो लड़के कह के एक कैंपेन चला था अखिलेश और Rahul Gandhi का, युवा, मुझे लगता है कि आज तक उसकी कड़वाहट दोनों के गई नहीं है, क्योंकि दोनों ने ही विश्वासघात एक दूसरे के साथ किया, इसलिए गठबंधन टूटा। और ये गठबंधन कोई मजबूत नहीं था, ये अवसरवादी गठबंधन था कि भारतीय जनता पार्टी को किसी तरह रोक लें। और जब इस प्रकार का अवसरवादी होता है तो जनता के लिए नहीं होता, अपने स्वार्थ के लिए होता है। इसीलिए मैं उसको गठबंधन को ठगबंधन कहता हूं। और लोग ठगते हैं, जब ठगते हैं तो गाली गलौज भी करते हैं, जो आज हम कांग्रेस के और समाजवादी पार्टी के बीच में देख रहे हैं। शिष्टाचार तो कहीं है ही नहीं। और जब ये जब ठगबंधन जब चल रहा है, गाली गलौज देख रहे हैं, तो ये तो अभी शुरुआत हो रही है, ट्रेलर है। अभी आप 24 तक के आप पूरी मूवी देखेंगे।
सर दो सर 2024 को लेकर एक गठबंधन बना था और इन तमाम पार्टियों का दावा है कि 2024 में एक साथ आएंगे। अब राज्य की बात छोड़ दीजिए, ये लोग कह रहे हैं हम लोकसभा में एक साथ जुड़ेंगे। आप मानते हैं उत्तर प्रदेश में अगर कांग्रेस पार्टी, सपा, टीएमसी के नेता, जेडी जदयू के नेता आकर प्रचार करते हैं, आपके लिए एक बड़ी चुनौती हुई, क्योंकि ये सभी दल यूपी को लेकर विशेष रणनीति बनाते हैं। इनका मानना है कि यूपी में आप लोग मजबूत हैं, इसी वजह से आप पूरे देश में चर्चा है।
देखिए, मेरे को याद है 2019 का चुनाव, और उस समय ये था कि बड़ा महागठबंधन हो रहा है, और हुआ भी था उत्तर प्रदेश में, आपको पता है। और उसके अंदर मेरे को आज उनका अमित शाह जी का जन्मदिन भी है, तो उनकी बात याद आ जाती है। हम लोग के साथ बैठे थे कोर टीम में, तो उन्होंने कहा था या ये समझ के चलो हम लोग 51% पाने की चुनाव में लड़ाई कर रहे हैं और ये हम हासिल करेंगे, क्योंकि वो गणित खेल रहे हैं और हम मोदी जी और जनता की केमिस्ट्री के ऊपर खेल रहे हैं। तो ये जितनी भी कोशिश कर लें गठबंधन की, अमित भाई की जो एक थ्योरी है या उन्होंने जो हम लोग को एक प्रकार से आ, किस प्रकार से चाणक्य नीति होती है राजनीति की, जो सिखाई थी, पाठ पढ़ाया था, वो आज भी सार्थक है। और इसलिए भारतीय जनता पार्टी 2019 से उसी दिशा में यूपी में ट्रेंड है और यूपी का हर कार्यकर्ता इसी को सोचकर, इसी को सामने रखते हुए कार्य करता है। तो 80 के 80 सीट अब की बार 2024 में मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी के झोले में हम लोग डालने वाले हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। कैमरा पर्सन सोनू के साथ शिवम प्रताप, नेटवर्क 18 दिल्ली।